अस्सलाम वालेकुम। आज मैं बना रही हूँ mango Pudding, जो बन के बहुत ही टेस्टी तैयार हुई है। बनाना बिल्कुल आसान है। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। इसके लिए मैंने तीन mango लिए हैं पके हुए। अब मैं आम को छील लेती हूँ, फिर इसे मैं कट करके बीज से अलग कर लूँगी। अब मैं एक ग्राइंडर लेती हूँ। ग्राइंडर में सारे आम को रख के बिना पानी मिलाए हुए मैं इसे पीस लूँगी। एकदम स्मूथली पीस लूँगी, यानी इसका पल्प बन जाएगा। अब हम इसे एक साइड रख देंगे। उसके बाद मैंने मिल्क लिया है एक बर्तन में। मिल्क मेरा आधा लीटर है। इसमें मैंने दो टेबल स्पून corn flour ऐड किया है। दूध एकदम नॉर्मल टेम्परेचर पे है। अगर आप गर्म दूध रहे तो corn flour को अलग से मिल्क एक बाउल में लेके अच्छे से मिक्स करके तब आपको मिल्क में मिलाना है। अगर नॉर्मल टेम्परेचर पे तो आप डायरेक्ट मिला सकते हैं। उसके बाद मिलाने के बाद मैंने इसमें sugar ऐड की है। sugar मेरी एक कप थी। अब मैं इसे गैस के फ्लेम पे रख देती हूँ। अब हम इसे लगातार पकाएँगे। इसे लगातार चलाते हुए पकाएँगे। गैस का फ्लेम मेरा हाई फ्लेम है। हम इसे लगातार पकाएँगे। जैसे ही पकना शुरू होगा, ये धीरे धीरे गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। हमें इसे ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है। अब हम इसमें जब पकना स्टार्ट हो गए, तब मैंने जो mango पल्प बनाया था, उसे ऐड कर देंगे। अब फिर हम इसे एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। पकते हुए थोड़ा सा ये और गाढ़ा हो गया है। अब एकदम से गाढ़ा हो गया है। अब मैंने इसमें इलायची, सफ़ेद इलायची पाउडर ऐड किया है। अगर आपके पास पाउडर ना हो तो सफ़ेद इलायची का दाना कूट कर आप डाल दीजिए। देखिए पकना स्टार्ट हो गए हैं। अब हम इसे और गाढ़ा करेंगे। जब ये खूब अच्छे से गाढ़ा हो जाएगा, तब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब इसका टेम्परेचर नॉर्मल हो जाएगा थोड़ा सा, तब हम इसे सर्विंग बाउल में इसे रखेंगे। आप किसी भी शेप का बाउल ले लीजिए, कप, प्याली, मैंने तीन तरह के लिए दिखाने के लिए। अब हम इसमें निकाल लेंगे, फिर अब हम इसे फ्रीज़ में रख देंगे दो घंटे के लिए। दो घंटे के बाद अब हम इसे एक सासर में पलट लेंगे। एकदम आराम से हम इस तरह से रख के आहिस्ता से हम इस तरह से पलट लेंगे। देखिए हमारे mango Pudding एकदम रेडी है। बनाना बिल्कुल आसान है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, लाइक करिएगा, नए हो तो सब्सक्राइब करिएगा। थोड़ा सा हमने dry fruit से गार्निश कर लिया, पिस्ते, काजू बादाम से। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।